हेलो दोस्तों, मैं हूं एजे, आप देख रहे हैं अपना YouTube channel AJ22 classes. Guys, आज के इस वीडियो में हम बात करते हैं Nasbandi khulawane का बेस्ट समय क्या होता है या बेस्ट टाइम क्या होता है। तो गाइज, हमने एक वीडियो बनाई थी या कल अपलोड की थी वीडियो, जिसका टाइटल ये था कि हमने Nasbandi खुलवा ली है और हम प्रेग्नेंट हैं तो क्या हमको नॉर्मल डिलीवरी होगा या ऑपरेशन द्वारा होगा। तो गाइज, उसी के नीचे एक comment आया था, एक सब्सक्राइबर ने हमारे comment किया था। comment में एक क्वेश्चन पूछा था। क्वेश्चन क्या था कि हमने Nasbandi करवा ली है और हम Nasbandi खुलवाना चाहते हैं, इसका बेस्ट समय क्या होगा, बेस्ट टाइम क्या होगा, क्या हम माहवारी के समय या जो है पीरियड्स के समय भी Nasbandi खुलवा सकते हैं। तो गाइज, आज के इस वीडियो में इसी टॉपिक पर हम बात करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। गाइज, बात करते हैं हमारा Nasbandi खुलवाने के टाइम के बारे में या समय के बारे में। तो गाइज, टाइम और समय जो है आपका जो है डॉक्टर निर्धारित करेगा कि कितने कब आपकी Nasbandi खुलेगी। क्यों? क्योंकि आपकी कंडीशन के हिसाब से। अब आपकी कंडीशन क्या होगी, आपका पूरा बॉडी का चेकअप होगा, आपके जहाँ पे वो Nasbandi खोलना है, आपका शुगर, बीपी, ये सब चीज़ें पूरी चेक होंगी और आपको अपॉइंटमेंट दिया जाएगा। अपॉइंटमेंट दिया जाएगा और बोला जाएगा आप इस दिन आइएगा, आपका ऑपरेशन हो जाएगा। लेकिन अब बात करते हैं, ये समय तो आपका डॉक्टर निर्धारित करेगा, जब आप उससे जाओगे, पूछोगे, बताओगे। बात करते हैं आपके दूसरे क्वेश्चन के बारे में, क्या हम पीरियड्स के समय Nasbandi खुलवा सकते हैं कि नहीं। तो गाइस जी, इसमें एक कंडीशन लागू होती है। आपकी कंडीशन क्या है, वो क्या है कि आपने, ये डिपेंड करता है आपने किस तरीके की Nasbandi करवाई है। जैसे कि उसमें दो कंडीशन होती है। पहला कंडीशन, अगर आपने हाथ से करवाई है तो इसमें पीरियड्स के समय आप Nasbandi नहीं खुलवा सकते हैं। अगर आप दूसरी कंडीशन है कि आप जो है ना दूरबीन से करवाए हुए हो तो खुलवा सकते हो, लेकिन वैसे तो आप प्रेफर ना करो कि आप जो है ना पीरियड्स के समय Nasbandi खुलवाओ। क्यों, पहले वो समझो। पहले बात करते हैं हाथ के बारे में। गाइस, जो हाथ में होता क्या होता है, आपकी नली को काट के बांध दिया जाता है। काट के बांध दिया जाता है तो आपकी नली को ऐसे दो भागों में तोड़ दिया गया है, काट दिया गया है। अब इस समय आपका जो पीरियड्स चल रहा है, पीरियड्स चल रहा है तो क्या होगा, जो आपका ओवरी है जिसमें अंडा बनता है वो फैलोपियन ट्यूब के इस छोर से इधर आने की कोशिश करेगा। और आप इस समय अगर आप खोल दोगे उस नली को, उस नस को खोल दोगे तो क्या होगा, वहाँ पे ओवम आके निकलने लगेगा। निकलने लगेगा तो क्या होगा, जो ओवम है वो अंदर ही गिरेगा। और दूसरी बात, जब आप टाँके स्टिचिंग करने जाओगे, जोड़ने, डॉक्टर जब जोड़ने जाएगा तो उसमें से ब्लीडिंग होने लगेगा। जो वहाँ पे जो ओवम है, अंडा है, वो बाहर उसी साइड से निकलने लगेगा। तो आपका जो टाँका है वो बेस्ट तरीके से नहीं लग पाएगा, अच्छे तरीके से नहीं लग पाएगा, उसमें कुछ कचरा फंस जाएंगे और आपके बाद में वो नसें पकने का भी डर रहेगा। ओके, और अब बात करते हैं जो है आपके दूसरे वाले पे। दूसरा जो कंडीशन है कि जो है आप दूरबीन से करवाए हुए हो तो इसमें आप खुलवा सकते हो। क्यों? क्योंकि आप जो दूरबीन में क्या होता है, आपकी क्लिप द्वारा इसे बंद कर दिया जाता है, उस नली को दबा दिया जाता है। तो गाइज, अब क्या होगा, जब आप खुलवाने जाओगे पीरियड्स के, इस नली के ऊपर जो चिमटी लगी हुई है, क्लिप लगी हुई है, उसको ऐसे करके उठा देगा। इसे उठा के उस क्लिप को निकाल देगा तो क्या होगा, आपके ओवरी में जो बना हुआ है ओवम वो इस साइड से होते हुए, इस साइड से होते हुए यूट्रस के थ्रू बाहर निकलने लगेगा और आपका जो है फैलोपियन ट्यूब खुल जाएगा। तो गाइज अगर आप चाहते भी हो कि जो है पीरियड्स के समय खुलवाने में, तो अगर आप दूरबीन से करवाए हो तो खुलवा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। और बाकी जो है आप जो है पीरियड्स के समय नसबंदी ना खुलवाओ, आपके डॉक्टर भी प्रेफर नहीं करेंगे कि आप जो है नसबंदी खुलवाएं पीरियड्स के समय। बाकी जो है डिटेल से जानकारी आपके डॉक्टर ही देंगे, आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट कीजिए कब हम खुलवाएँ कब ना खुलवाएँ। आपके कुछ चेकअप करवाएंगे, उस चेकअप के अकॉर्डिंग आपको डेट देंगे, समय देंगे किस दिन आइए आप जो है नसबंदी खुलवाइए। वो चेकअप करवा के ये भी बताएंगे आपकी नसबंदी खुल सकती है कि नहीं खुल सकती है। वो टोटली पूरा चेकअप करने के बाद में वो आपको टाइम देंगे कि इस टाइम आइए, इस इतने बजे इतना बजे आपका ऑपरेशन होगा, इस तारीख को ऑपरेशन होगा और आपकी नसबंदी खुल जाएगी, सक्सेस हो जाएगी और आप बेस्ट आगे भी प्रेग्नेंट हो सकती हैं। तो गाइज मैं आशा करता हूँ आपकी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा, दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।